परिचाए प्रदूशित कर दिया है तथा ये गंदी दिखती है पैम, हम किस प्रकार इस नदी को प्रदूशित कर रहे हैं? हमारी बहुत सी गतेविधियां जैसे प्लास्टिक के थैले भेंकना कारों से होने वाला प्रदूशन और द्योगिक कचरा डालना इसकी स्वच्छता को क्षती पहुचाते हैं आओ, इन्हें और हमारे पर्यावरण पर इनके प्रभावों के बारे में विस्तार से जाने उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पर्यावरण को परिभाशित करने और इसके सजीव और निर्जीव कारकों की सूची बनाना परितंत्र की अवधारणा उसके घटकों और जैव घटकों के समुकरण की चर्चा करना एक दूसरे के पोशक जीवों की श्रंखला यानी आहार श्रंखला और जाल बनाना मानविये गतिविधियां किस प्रकार हमारे परियावरण के लिए खत्रा बन गई है इनका वर्णन करना पारी तंत्र पारी तंत्र किसी क्षित्र में सभी पौधों, जन्तूओं तथा सूख्ष्म जीवों के साथ परियावरण के सभी अजैव भावति घटकों की अन्योनने क्रिया से बना एक प्राकृती तंत्र होता है पारी तंत्र के अव्यव पारी तंत्र निम्न दो अव्यवों से बनता है जैव घटक जिन में सभी जीव सम्मिलित होते हैं अजैव घटक में समलित हैं भौतिक कारक जैसे धूप, ताप, रासायनिक कारण जैसे खनिच पदार्थ, मृदा की नमी इत्यादी पारी तंत्र के प्रकार पारी तंत्र के दू प्रकार हैं प्राकृतिक पारी तंत्र वन, रेगिस्तान, घास के मैदान, परवत इत्यादी पारी तंत्र के जैव घटकों का वर्गी करण हमारे परियावरण के जैव घटकों को मुख्यता तीन समोहों में विभग्त किया जा सकता है उत्पादक, उपभोगता, अबघटक उत्पादक ऐसे जीव जैसे पौदे होते हैं जो अकारबनिक योगिकों से कारबनिक योगिक का उत्पादन करते हैं उपभोगता, ऐसे जीव होते हैं जो दूसरे जीवों से पौशक पदार्द गरहन करते हैं अबघटक, सूख्ष्म जीव होते हैं जो मृत पौधों एवं जन्तुओं का अबघटन करते हैं वे म्रिदा में उपस्थित जटिल कार्बनीक पदार्थों का सरल अकार्बनीक पदार्थों में अपुमार्जन करते हैं, जिनका पौधों द्वारा पुना प्रियोग होता है। आहार श्रिंखला आहार श्रिंखला पारिस्थितिकी समुदाय में उपस्तित जीवों की उत्रोत्तर वैवस्ता होती है, जिसमें एक जीव से दूसरे जीव तक आहार उर्जा की श्रिंखला का निर्मान होता है. इस श्रिंखला का प्रतेक जीव अपने नीचे के जीव पर आहार के लिए निर्भर होता है और बदले में उसके उपर का जीव उसे आहार बनाता है. आहार श्रिंखला का प्रारंभ उत्पादकों से होता है. उत्पादक प्रात्मिक उपभोगताओं यानि शाग भक्षी का आहार बनते हैं. वे दूतिय उपभोगता यानि मांस भक्षी का आहार बनते हैं. और उनमें से कुछ तृतिय उपभोगता यानि श्रिंखला में से उपरिस्थित मासभक्षी का आहार बनते हैं. पोशी स्तर आहार श्रिंकला का पोशी स्तर आहार श्रिंकला का प्रतेक चरण जिसमें आहार उड़्जा का स्था नामतरण होता है, उसे पोशी स्तर कहते हैं. प्रथम पोशी स्तर में उत्पादक होते हैं. दुईतिये पोशी स्तर में प्रात्मिक उपभोगता होते हैं। चुकि प्रतेक पोशी स्तर पर आहार उर्जा का इस्थनांतरण कम होता जाता है, इसलिए पोशी स्तरों की संख्या सीमित होती है, और चार या पांच से ज्यादा नहीं होती। पोशी स्तर उर्जा के इस्थनांतरन के दौरान 90 प्रतिशत उर्जा का ख्षय हो जाता है और केवल 10 प्रतिशत उर्जा ही एक स्तर से अगले पोशी स्तर तक इस्थनांतरित होती है अताहा प्रतेक पोशी स्तर पर उर्जा के इस्थनांतरन में 10 प्रतिशत का हिरास होता है इसे उर्जा इस्थनांत्रन का दस प्रतिशत नियम कहते हैं हानिकारक रसाइन जैसे कीट नाशक तथा पीड़क नाशक जिनका प्रयोग फसलों को कीटों और पीड़कों से बचाने के लिए किया जाता है उनको पौधे अफशोशित कर लेते हैं और ये आहार श्रिंखला में प्रवेश कर जाते हैं चुकि ये रसाइन अजैव निमनी कृत है यह प्रतेक पोशिस्तर पर उत्रोतर संग्रहित होते जाते हैं और इनकी मात्रा बढ़ती जाती है क्योंकि किसी भी आहार श्रिंखला में मनुष्य शीरशस्त है अथा हमारे शरीर में यह रसाइन सर्वधिक मात्रा में संचित हो जाते हैं उँचे पोशी स्तर के जीवों के शरीर में हानी कारक रसाइनों की मात्रा बढ़ने को जैव आवर्धन कहते हैं आहार जाल परिया वरण में उपस्तित परसपर संबंधित विभिन आहार श्रंकलाओं के जटिल तंद्र को आहार जाल कहते हैं मनिशिके क्रिया कलाप परिया वरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं मनिशिके क्रिया कलाप बहुत से अप्शिस्ट पदार्थों का उत्पादन करते हैं जो परिया वरण में फेंक दिये जाते हैं ये अप्षिस्ट वायू, जल और मृदा को प्रदुशित कर देते हैं। उत्पादित अप्षिस्ट पदार्थ दो प्रकार के होते हैं। जैव अपघटित अप्षिस्ट, अजैव अपघटित अप्षिस्ट। हम जो कच्रा उत्पादित करते हैं, उसका प्रबंधन हमें कैसे करना चाहिए। घरेलू अप्षिष्ट को कच्रा कहते हैं। कच्रे के कारण वायू, जल और मृधा प्रदूशन होता है। अथा इसका सही तरीके से अबघटन होना चाहिए। कच्रे के अबघटन की कुछ विधियान निम्न है। और मृधा प्रदूशन की परत का अप्षय। ओजोन यानि O3 के अणू आक्सीजन के तीन परमाणों से बनते हैं। वायू मंडल के उच्चतर इस्तर पर UV विकरन के प्रभाव से आक्सीजन के कई अणू स्वतंत्र आक्सीजन परमाणों में बढ़ जाते हैं। जो ओक्सीजन अणू यानि O2 के साथ सन्युक्तो होकर ओजोन बनाते हैं। वायू मंडल के उपरिस्तर में उपस्थित ओजोन की परत सूरे से आने वाले हानी कारक UV विकरन से प्रित्वी की रक्षा करती है। UV विकरन से मनुश्यों में त्वाचा का कैंसर होता है। UV यानि CFCS जैसे रसाइनों के प्रियोग से ओजोन की परत को क्षती पहुँच रही है। अथा ओजोन की परत की रक्षा करने के लिए CFCS का प्रियोग अब कम किया जा रहा है। क्या आप जानते हैं, ओजोन परत को क्षती पहुँचाने वाले पदार्थों पर 1987 में मौन्ट्रियल संधी हुई थी। ये एक ऐसी संधी है, जिसके अंतरगत ओजोन की परत को क्षती पहुँचाने वाले पदार्थों के वैश्विक उत्पादन, उपभोक और उत्सर्जन में कमी आई है। साहरांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं। एक पारी तंतर में जैव और अजैव घटकों की अनियोननिक क्रिया शामिल होती है। उत्पन्य होने वाले अप्शिष्ट पदार्थों को जैव अपगटित अप्शिष्ट और अजैव अपगटित अप्शिष्ट में वर्गिक क्रित किया जाता है।